शाश्रीकाल मेरे प्यारे दोस्तों, मैं तोहड़ा दोस्त कमलदीप मैथमास्टर सरकारी हाई स्कूल पठला जिला बर्नाड़ा तों, एक वर फेर तोहड़े सामने हाज रहां दसमी जवाद दा अध्याए तीरा लेके स्ताई खेतरफल अते आयतन। अते नाल ही असी तेरा पॉइंट दो जो अभे आसे है साड़ी उस दे कोज स्वाल हल कीती सी। उस्तो बाद अज जसी अग्ये करदे हां तेरा पॉइंट दो दे जो बाकी स्वाल रहें दे हां उन्ना बरे असी गलवात करांगी। पर उस तो पहला एक छोटी जी चात जो कम असी पिछली कलास बिच कीता सी। पिछली कलास दे विचे जो असी सब तो पहला स्वाल कीता सी। उसी साड़े को एक ठोस एक अर्द को लेते खड़े शंकुदे अकार्दा है। जेकर दोमा दा अर्ध बयास एक सेंटीमीटर अते शंकूरी उचाई उस दे अदा अर्ध बराबर है ता इस दा जो आइतन सी असी पाई दे पदा दे रूबिच पता करना सी ता सामगे इस दे बिच कहा गया सी कि जो गोला है अर्ध गोला है उस दा जो आर्ध बयास है एक सेंटीमीटर है इसे तरह जो शंकू है उस दा भी आर्ध बयास एक सेंटीमीटर है अते इस दे नाल नाल जो साड़े कोल शंकू कारपाग है उस दी उचाई जो है वो भी साढडे कॉल एक राधागोला है उसेchu पर शंकु लग्या होए है तहां अर्द गोल यहाँ था 60 सूत्र सादे कोल है 2टाthis 1 chill सुत्तर है इक स्वाएक उत्त दूंते अते अज्धेकlekण बाच आंध है। स्वाएकड मोल्न न। अती के खर्ड़ता है। क उत्ता पंते पateg उच्च सथाखेंध है। उस दे विच सानु कहा गया सी की एक इंजिनिरिंग देव जयार थी मनोहर ने पतली एलमेनियम दी शीट दे नाल एक माडल बनाओना है जिस दे अकार जो है बेलना कार है आते दोंहें पासे जो दोंहें किनारे हन उनना दे नाल शंकू जुड़े हन जे कर माडल दा ब्यास तेन सेंटीमीटर अथे इस दी उचाई बारा सेंटीमीटर है अथे हरे एक शंकू دी उचाई दो सेंटीमीटर होबे ता इस माडल दी आयतन पता करो तब तो पहला सानु जे में कहा गया है कि इस दा व्यास जो है तेन सेंटीमेटर है ता असी अर्ध व्यास पता कीता था ओह हो आया साधे कुल तेन बटा दो शंकू दी उचाई सानू दसी होई है कि 2 cm है इसलिए बेलन दी उचाई कुल उचाई दे बिच्चों दो में जो शंकू है उनना दी उचाई माइनस कर दमांगे पिहुन कुल जो आयतन है वो पता करना है तो साधे कुल कुल जो आयतन आएगा ओहो आएगा जो शंकु है उस दे बिच हावा दा आयतन उस तो बाद जो बेलना कार अकिरती है उस दा आयतन आते तीसरे नमबर ते फिर तो शंकु दा आयतन तो सब तो पहला शंकु दा आयतन एक ओड़ा थैं, पाइयार स्क्वेर एच, फिर बिलिनद आए, तन पाइयार स्क्वेर एच, ह san जडिना एथे कैपिटलर्च लेखिया, क्योंकि बिलिनोभाइज उचाई जो है, उहो ज्यादा है, इसे तना, जो अगला शंकू है उसदा है एक कोड़ा तेन पाई आर स्क्वेर एच जदो आसी सारे नूं सौलब कर दे हाँ ता साधे कोल आ जान्दा है पाई आर स्क्वेर कॉमन ब्रेकेट स्टार्ट अच पलस टू बाई त्री स्मॉल अच होन असी जीडे सानू मोल देते हैं उहो इस दे वेच पर देनने हा ता साधे कोल आ जान्दा है बाई बटा सात गुना तेन बटा दो गुना तेन बटा दो ब्रेकेट स्टार्ट अट जोड दो बटा तेन गुना दो जिसनू अग्गे काल थे हैं स्काइन हैं जित्ते कि आपस विच्च थे बहुत सद्रेत टर्म्झ कैंसल यख़ जान धी हां नित Hum还有 2012 क्या ता ईतना जान और माटल दा 2006 जलतेट गअन हैज рафिन ह हो 56 cm दी इस तो बाद जो असी दूसरा स्वाल कीता सी उस दे विच साड़े कोल सी की एक गुलाव जामन विच उस दे आयतन दी लगपग ती प्रचीशत खंड दी चाशनी है पंताली गुलाव जामना विच लगपग किन्नी चाशनी होगी जे कर हरे एक गुलाव जामन एक बेलन दी अकार्दा है अते जिस दे दूने सिरे जो हन अर्द गुला कर हन अते उस दी लंबाई 5 सेंटीमेटर अते ब्यास 2.8 सेंटीमेटर है जिस तरह असी तस्वीर विच देख पा रहे है कि जो ब्यास 2.8 सेंटीमेटर अर्द ब्यास 2.4 सेंटीमेटर लंबाई 5 सेंटीमेटर गोले अर्द ब्यास 1.4 जो ब्यास उस दी लंबाई साड़े को ला जाएगी 5 कटाओ 1.4 कटाओ 1.4 जनी की 2.2 सेंटीमेटर आजएगी होना सी गलाव जामन जो आईतन है उह पता करांगे तक गलाव जामन जो आईतन है सब तो पहला दो हें साइट ते जो अर्द गोले लगे हैं उना दा आईतन प्लस ब्यास दा आईतन आर्दो गोले दा आईतन सानू पता है 2 बटा 10 पाई आर दी पावर तेन बेलन दा आईतन पाई आर स्क्वेर एच प्लस 2 बटा 10 पाई आर दी तेन जदो असी इना दे मुल जो हान पर दमागे ता साढ़े कोल एक गोलाव जमन दा आईतन जो है उहू आजन दा है पच्ची पॉइंट जीरो पाँज सेंटी मीटर दी पावर तेन उस्तो बार असी पंताली जो गुलाव जमनाहन उना दा आईतन पता करना है ता पंताली नल इसनों मुल्टिप्ले कर दमागे अते खांड जी चाशनी जो है ती परसेंट है ता ती बटा सो गुना एक हजार एक सुस्ताई पॉइंट पच्ची सड़ साधकोल आजन रहा 370.7 सेंटी मीटर दी पावर 10 इस्तो बार जो असी चोःतास वाल कीता सी उस दे विच इस तो बाद जो असी चोथा स्वाल कीता सी उस दे विच साड़े कोल सी की एक कलमदान कनाव दे अकार्दी ही लकड़ीदा बने होया है जिस दे विच कलम रखन दे लेई चार शंकू अकार्दे खड़े बने हुए हन कनावदियां पसाना 15 cm, 10 cm अते 3.5 cm हन हरे एक कड़े दा जो अर्ध ब्यास है वो साड़े कोल 0.5 cm है अते गहराई 1.4 cm है पूरे कलमदान बिच लकड़ी दा आयतन पता करो तक जिसतना की असी देख पा रहे हैं की साड़े कल कना आपसी इस दे विच पैन जा पैंसल रखन दे लेई जो खड़े बनाए गया इसी असी कुल लकड़ दा जो आयतन है वो पता करना है तक ना आपदियां पसारां सानों जित्तियां सान उसी लिख लियां 15 cm गुना 10 cm गुना 10.5 cm इस तो बाद जो शंकू कारसी उस दे खड़े दा अर्ध ब्यास साड़े कुल है 0.5 cm अते इस दी गहराई जो है साड़े कुल 1.4 cm जिमे की यसी तस्वीर बिच भी देख पा रहे हैं कि समनों इस दा लकड़ी दा आयतन पता करन दे लिए पहला कना आपदा आयतन जो है पता करना पाएगा उस्तो बाद जो साड़े को चारे शंकू अकारदे कटे हुए खड़े हन उन्ना दा खेतर आयतन जो है उहो बिचो माइनस करना पाएगा तब पूरे कलमदान दे लिए लकड़ी जो है ब्रब्र है कना आपदा आयतन माइनस 4 गुणा शंकू कार खड़े दा आयतन हुन सानु पता है कि कना आपदा आयतन हुदा है लंबाई गुणा चुड़ाई गुणा उचाई माइनस 4 गुणा एक वड़ा 10 पाई यार स्कूरे एच जदो असी इस सारे नूँ सौलव कर दे हां ता साढ़े को लाजन है पांसो तेई पॉइंट रबंजा सेंटीमेटर दी पावर 10 इस तरह असी दिखते हुए कना आपदा जो है लकड़ा जो साढ़ा कलमदान है उस दा आयतन पता कर सकते हैं होना सी कर दे हां कोशिया नूबर पांज एक बरतन एक ओल्टे शंकूदे का आर्द है इस दी उचाई 8 सेंटीमेटर है अते इस दे उपरी सिरे जो हन उस दा आर्द ब्यास 5 सेंटीमेटर है एहे उपर तो खुला है अते पानी नल पर रहा हुए है जदो इस बरतन मेंच सि 0.5 सेंटीमेटर है ता एहे एक बटा चार हिस्सा जाने की एक च्छथाई पाग जो है खाली हो जानता है इस तरह असी किन्या गोलियां पाईया हन उन्ना दी गिंती पता करनी है सब तो पहला जेमेशन कोश्चन दे बिच कहा गया है कि साढ़े कोल एक ओल्ट कीती हुई श इस दे नाल शंकूदा चोथा हिसा जो है ओहो खाली हो जानता है ता प्यारे बच्चों जिमे किसानू पता है कि जिनना पानी बाहर आएगा इस दा मतलब उन्ना ही स्थान गोलियां ने के रहा है ताहों असी आयतन पता करते हैं सब तो पहला गल करांगे शंकूदी शंकू कचा कूओ दा आयतन दा फ्वार्मूले न्दा होंदा है एक बटातें पाई आर स्क्वेर एक ग्यासे एक हों असी आर्ज जगाते मूल पर आंगे पांगे पांच आथे हैं अाथे एक ह्जगाते पर आंगे आठ ता साड़्य को ला जाएगा एक पकांधन गुना बाई बटे 21 cm दी पावर 3 तो हूं असी जो सिक्के दी गोली है उस दे बारे बिते गल कर दे हां तो जो सिक्के दी गोली है उस दा अर्ध बयास है 0.5 cm आए तन 4 बटा 10 पाई आर दी पावर 3 तो हूं आर जो है उस दी जगते असी पर आँगे 1 बटा 2 जदो असी इस सारे नूँ हल कर दे हां ता साड़े कोल आज अंद है 11 बटा 21 सेंटी मीटर दी पावर तेन एहे साड़े कोल एक गोली दा आईतन आजाएगा हून अजे हिआं साड़े कोल कुल N गोल यहां असी मान लेने हां कि साड़े कोल कुल N गोलियां ता N गोलियां दा आइतन बराबर है 11 बटा 21 गुना N ता एहे आजाएगा 11 बटा 21 N ताहुन N सिख्यां दा जो आइतन है वो किस दे बराबर है जिनना शंकू दा आइतन सी ओस दे एक चताई पाग दे बराबर है जने की एक वटा चार गुना ग्यारा मुल्टीप्डाई साइड जाके डिवाइड हो जानगे अते इक्की जो डिवाइड सी और दूजी साइड जाके मल्टीप्लाई हो जनगे अते जरू असी इसनों सारे नों सौल्व करांगे ता साड़े कुल आजाएका सौ इस तरह असी सौ गोलियां जो सन उहो भिच पामांगे शंकू दे जिस दे नाल उहो एक बटा चार हिसा खाली हो जनदा है इस तो बाद हो न सी कर दे हैं अगला कोश्यन कोश्यन नबर 6 उचाई 220 सेंटीमीटर अते अदार 24 सेंटीमीटर बाले एक बेलन जिसते उचाई 60 सेंटीमीटर अते अर्धब्यास 8 सेंटीमीटर बाला एक होर बेलन रख्या गया है नाल लोहे दा एक खंबा बनाए गया है इस खंबे दा द्रबमान पता करो जेकर एक सेंटीमीटर दी तन पार दा लोहे दा द्रबमान 8 ग्राम हो भी ता साड़े कोल एक अकिरती है जिस तरह की तस्वीर विच असी देख पा रहे हैं जिस दे विच हेठा जो पाग है वो भी बेलनाकार है आते उपरी पाग भी जो साड़े कोल है बेलनाकार है ता इस दी जो उचाई है 220 सेंटीमीटर है आते जो उपर बाला है उस दी 60 सेंटीमीटर है सब तो पहला असी दोना दा आयतन पता करांगे आइतन पता करन देली बड़े बेलन्दा ब्यास ब्राबर है 24 सेंटीमीटर आर्द ब्यास ब्राबर है 12 सेंटीमीटर उस्त बार बड़े बेलन्दी उचाई ब्राबर है 220 सेंटीमीटर छोटे बेलन्दा जो ब्यास ब्राबर है आर्द ब्यास जो साधे को लेगा बडडे बेलन दा आइतन जोड चोटे बेलन दा चोलित भी बडड़ी यार है ऐसें लिएब अधे बडडी है ताहून सानू एना दे मुल पता हन ता जो जो मुल हन उह उसी उते फिल कर दमागे ता साड़े को ला जाएगा तिन पॉइंट चौदा जनी की पाइन उसी दोना बिच्चों सांजा ले ले लेया कॉमन ले लेया अते आर स्केर जो कैपिटल है बड़ी आर है उह बारा है ब ता एहे साड़े को ला जाएंद है तेन पॉइंट चौदा ब्रैकेट स्टार्ट एकत्ती हजार छेसो असी जोड अठथी सो चाली जोनों दूना ना असी जोड कर देहां ता साड़े को ला जाएंद है पैंती हजार पानसो बी गुना तिन सो चौदा बटे सो एसनू असी अग्य हल कर देहां ता साड़े को ला जाएगा एहे एक लख ग्यारा हजार पानसो बती पॉइंट अठ सेंटी मीटर दी पावर तिन हुन असी इस दा पार पता करना है एक सेंटी मीटर दी तिन दा जो पार है वो हो आठ गराम है ता साड़े को लख ग्यारा हजार पा गुना कर दमागे जो की साठे कुल आ जाएगा 8 लक 1262.4 ग्राम जे कर इसनू असी किलो ग्राम देबिच बदन ला हुबे ता इसनू असी 101 पाउक कराँगे उसदा असी पार जो है पता कीता है 892.26 किलोग्राम होना सी करांगे कोश्य नमबर 7 जिस्ते बिच सानुजो कहा गया है कि एक ठोस बिच उचाई 120 सेंटीमीटर अते अर्द ब्यास 60 सेंटीमीटर बाला एक शंकू शामल है जो 60 सेंटीमीटर अर्द ब्यास बाले अर्द गोलेते बने है इस ठोस नूँ पानी नाल परे होए एक लब चक्री बेलन बिच इस प्रकार सिद्धा पाद ता जान्द है कि एहे बेलन दे तल नूँ संपर्क करद है जे कर बेलन दा अर्द ब्यास 60 सेंटीमीटर अते वचाई 180 सेंटीमीटर होवे ता बेलन बेच बचे बाकी पानी दा आयतन पता करना है ता प्यारे दोस्तों जे में की सानू कोश्चन दे बिच कहा गया है कि साड़े कोल एक बेलना कार अकिर्ती सी जिस दे बिच असी एक शंकू जो है ओ पाद ता शंकू दे नाल अर्द गोला जो सी ओ भी लगया होया सी अते जिस तरह कोशें दे बिच कहा गया है कि जो बस तू इस दे बिच पाई गई है उस दा अदार बेलन दे अदार नू टाच करदा है इस दा मतलब है कि कुल उचाई जेडी है वो 180 सेंटीमीटर ही है ता हुन असी बाकी बचे पाणी दा जो आईतन है उहुँ पता करना है ता सब तो पहला असी करांगे कि बिलन दा आईतन पता करांगे उस दे बिचों असी जो शंकु है अते जो अर्ध गुल है उस दा आईतन माइनस करदा मागे तो सब तो पहला हो नसलिख कर दें हाँ शंकू दा अर्ध ब्यास ब्राबर है अर्ध गोले दा अर्ध ब्यास जो की साधकोल है 60 cm इसे तरह शंकू दी उचाई साधकोल है 120 cm बेलन दी उचाई साधकोल है 180 cm जिसनु की मैं बड़ी H दे ना लिखया है पैला असी पता करांगे जो बेलन है ओस्दा आइतन जिम्ए किसा नो पता है कि बेलन दे आइतन दा जो सूतर हुंदा है उ कुँदा है पाई आर स्क्वेर H ता था नो जो आर है उस्दा मुल पता है कि शाड़ कोल इस बिलन दा जो अर्दब्यास है ओहो 60 है ता 80 लिखाएंगे इसनों बाई बटा 7 गुना 60 गुना 60 उचाई दी जगाते 80 लिखांगे 180 ता 60 को लेहीं आजाएगा बाई बटा 7 गुना 3600 गुना 180 होन बेलन बिच पाय ठूस दा एतने बेलन बिच असी दो चीजां जो हन ओपायन हन सबतों पहली चीज जो साधे कुल है उह है अर्दगोला अतों दूजी चीज जो साधे पाय है वो है साधे कुल शंकू ता कुल जो ब्यल्लन बिच पाय ठोस है उस्सदा आइत्ता आजाएगा साधे कों दो बटा 10 πाई आर ती पावर 10 प्लस एक बटा 10 पाई आर स्क्वेयर है ताहून जिस्तनाकी सानू पता है दिख रहे है फार्मूले दे बिच इस दे बिच उंग एक बटा 10 पाई आर स्क्वेर जो है असी कॉमन ले लमांगे ता साड़े कोल ब्रेकेट दे बच जाएगा दो आर जोड एच हुन आर दी वैल्यू सानु पता है साठ है इस कोशन दे बिच आते जो उचाई है शंकूदी ओहु एकसो बी है ता असी जो जो मुल पर आंगे ता साड़े कोल आजाएगा एक बटा तिन गुना बाई बटा सत, गुना साथ, गुना साथ, ब्रेकेट स्टार्ट, दो गुना साथ, जोर एक सो बी इसनों असी जो अग्गे हल कर दे हां ता असी ब्रेकेन उस्वाल करांगे वह साधे कुल आ जाएगी 240 अते साथनु साथना गुना करनते साणु प्राप्त हो जाएगा 36 ता साडे को जो ब्रेके पाए ठोस ला आएतन है वह आ जाएगा एक गुना बाई बाटा स्थ गुना 36 गुना 24 चाली, हुन जदों असी बिल्दन दे बिचे हे ठोस पाद देता तब जो बिल्दन बिच पानी बचेगा, उसदा आइतन आईगा, बिल्दन दा आइतन माइनस उस बिच पाएगे ठोस का आइतन. बेल्लन दा आयतन जो सी असी पता कीता सी 2.7 गुना 3400 गुना 180 माइनस बेल्लन बिच पायेगे थोस दा आयतन 1.10 गुना 22.7 गुना 3400 गुना 240 त इस दे बिच वों आसी देख झे देऊ हां कि अधे शती सो जोहान कॉमन आजान देऊन सांजे आजान देऊन अधे ब्रέक τη विच साड़ी को बाच जानदा है इक सो अस ही माइनस एक काव जोरा बढ़ा न गुना दोसो चाली जो की अग्गे जरो हँल कर दे हाँ ता साड़े को लाजान्द है बाई बटा सत गुना 36 ब्रैकेट स्तार्ट 18 माइनस 80 आदे इसनु अग्गे जरो सी हल कर दे हाँ ता साड़े को लाजान्द है 79,20,000 बटे सत 80,000,207 सेंटी मिट्र दिपावर 30 इस पने में आसि अग्य पाग कर देँ है ता साथिक पूल आही आजन्यदा है 11,306.5 cm द साथे कुल आते लिवानेड़ के साथिक है एक पॉइंट करती मीटर क्यूब इस तरह असी जो है आयतन पता कर सकते हैं हुन अगला स्वाल जो साड़े कुल है इस दे विच सानुक किया गया है कि एक गोलाकार काच्च दे बरतन दी एक बेलन दे एकार दी गर्दन है जिस दे लंबाई 8 cm है अते 42 cm है जदो की गोलाकार पागदा जो ब्यास है ओहो 8.5 cm है इस विच पर एजासकन वाले पानी दी मात्रा जो है ओहो पता करनी है जदो की एक बच्चा जो है ओहो कह रहा है कि इस दा आयतन 345 cm दी पावर 10 है ताहून सब तो पहला जिस तरह की सानूं कोश्चन दे विच किहा गया है कि एक गोलाकार बरतन है जिस दी गर्दन जो है ओहो बेलना कार है जिस तरह की असी तस्वीर विच देख पा रही है ताहून सब्सक्राइब जो गोला है उस दा आयतन पता करना पाएगा इस दे ना नाल जो है बेलन दा आयतन पता करना पाएगा ताह बेलन दे अधा अर्दी गर्दन दा ब्यास ब्राबर है दो सेंटीमीटर ताह अर्द ब्यास ब्राबर है एक सेंटीमीटर उचाई ब्राबर है आट सेंटीमीटर इस दे ना नाल हून आसी जो है पता करांगे बेलन दा आयतन पाई आर स्केर अच पाई दा मॉल तैन प गुणा एक गुणा आठ जदो असी इसनों हल कर देहां ता साड़े को लाजन्द है पच्ची पॉइंट बारा सेंटीमीटर दी पावर तिन उस तो बार जो दूसरा पाग है गोला कार पाग उस दा अर्ध बेहसा जाएगा साड़े कोल 8.5 बटे 2 ता गोला कार पाग दा आएतन बराबर है 4 बटा 10 पाई आर्ध दी पावर तिन आर्ध जगा देते असी 8.5 बटे 2 जो है वह वैल्यू फिल कर जमागे ता साड़े कोल आजाएगा 321.49 सेंटीमीटर दी पावर तिन हुन जदो असी कुल आएतन पता करना है ता ओहो आजाएगा जो बेला कार पाग प्लस अर्ध गोला कार पाग इना दोना दे आएतन दा जोड कर दमागे ता पच्ची पॉइंट बारा जोड 321.49 ता साड़े कोल जो आएतन आजाएगा ओह आजाएगा 346.51 सेंटी मीटर दी पावर तिन इस दिन आली साड़ी 13.2 अवे आज जो है ओखातम हुन दी है आज कर दा हां कि सबनू चंगी तरा जो सबाल हान समझ लग गए होंगे जे कर किसे भी विद्यार्थिनू किसे भी तरा दी कोई दिक्कत होवे ता ओह अपने अध्यापक सहवान तो इस कोईशन बारे होर जानकरी ले सकता है जान तो पहला होना सी गल कर दे हैं कर दे कम दी जो भी अज जासी कलास दे बिच कम कीता है तुसी उन्हारी चंगी तरा दोहराई करनी है करे सबाल जो हन ओह काप पीते करके देखने हन चांकि तुहानों ओह चंगी तरा समद लग जान आस है कि तुहानों जो मैं काम देता है तुसी ओह चंगी तरा करोंगे फिर मिलांगे तद तक सारे हनों मेरे बलों शश्यका